Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हमको हैवी ग्रोथ में आईब्रो कैसी बनानी है, कैसे शेप देनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को आगे भी शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा क्लाइंट है, इनकी बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ हो रखी थी आईब्रो में, तो मैंने सोचा लाइए मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने इनका फोरहेड साफ़ किया है, क्योंकि इनके फोरहेड पे भी इतने ज़्यादा बाल हो रहे थे कि बिल्कुल इनका फोरहेड बालों से भरा हुआ था। तो देखिए इस तरह से धीरे धीरे इनकी स्किन भी काफ़ी लूज़ थी, तो हमने बहुत ही अच्छे से, बहुत ही इजी तरीके से देखिए मैंने इस तरह से इनका पहले सबसे पहले फोरहेड पूरा क्लियर कर लिया, क्योंकि इनके फोरहेड पे बहुत ही ज़्यादा बाल हो रहे थे। I think इन्होंने दो या तीन महीने से आईब्रो ही नहीं बनाई थी, इसलिए इनकी इतनी ज़्यादा ग्रोथ हो रही थी। तो देखिए मैंने फोरहेड इनका क्लीन करा है और अब मैं इनकी जो बीच में आईब्रो जुड़ी हुई है उसको क्लीन करा है। अब मैं आईब्रो की शेप लेना शुरू कर रही हूँ। मैंने सबसे पहले ऊपर से स्टार्टिंग करी है, क्योंकि मैंने अपनी पहले भी वीडियो में आपको बताया है कि हमको आईब्रो जब भी स्टार्ट करनी है ऊपर से ही स्टार्ट करनी है, क्योंकि हमें ऊपर सिर्फ फिनिशिंग देनी होती है और जो हम शेप लेंगे आईब्रो की वो हमेशा हम नीचे से ही लेंगे। और फ्रेंड्स, इनकी डिमांड थी कि इनकी आईब्रो मोटी ही रहे, पतली ना रहे, तो मैंने इनकी आईब्रो पतली नहीं करी थी, मोटी ही रखी थी। तो अब देखिए मैं नीचे से शेप ले रही हूँ। तो हमको आईब्रो की शेप लेने के लिए सबसे पहले जहाँ से आईब्रो शुरू होती है वहाँ के बालों को धागे में इस तरह से फंसाती जा रही हूँ और धीरे धीरे खींचती जा रही हूँ। फ्रेंड्स, जब भी आईब्रो बनाएं आप आईब्रो को अच्छे से स्ट्रेच करवाएं, चाहे आप किसी और की भी हेल्प ले सकते हैं। तो मेरे पार्लर पे लड़कियां आती हैं सीखने, मैंने उनसे इनकी आईब्रो ऊपर से खिंचवाई थी, क्योंकि इनकी आईब्रो का बाल भी बहुत ही ज़्यादा मोटा था और आईब्रो की ग्रोथ भी बहुत ही ज़्यादा हैवी थी। तो देखिए इस तरह से धीरे धीरे करके मैं इनकी आईब्रो की शेप ले रही हूँ। फ्रेंड्स, हमको आईब्रो बहुत ही केयरफुली बनानी होती है, क्योंकि अगर ज़रा सा भी कट लग गया तो वहीं से खून निकलने लग जाता है। तो हमको खासकर मोटी आईब्रो पे तो बहुत ही केयरफुली धागा चलाना होता है ताकि कोई कट ना लगे। तो फ्रेंड्स, हमेशा आप जब भी किसी की आईब्रो बनाएं कि कोशिश करिए कि उनके बिल्कुल भी कट ना लगे, क्योंकि कट लग जाता है तो फिर बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। तो देखिए धीरे धीरे मैंने इनकी आईब्रो, इनकी कितनी हैवी थी, अब देखिए धीरे धीरे मैंने इनकी आईब्रो की शेप ली है। मैं थोड़े थोड़े बाल आईब्रो में फंसाती जा रही हूँ और खींचती जा रही हूँ। फ्रेंड्स, हमको बस तरीका पता होना चाहिए आईब्रो बनाने में, कोई भी कठिन नहीं होता, बहुत ही ईजी होता है आईब्रो करना। अगर हम टेक्निक के साथ जैसे सिखाया जा रहा है वैसे हम, हम काम करेंगे तो बहुत ही अच्छा काम होगा। और इनको अपनी आईब्रो बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आई थी। तो देखिए इस तरह से इनको ज़्यादा पतली आईब्रो नहीं चाहिए थी, इसलिए मैंने इनकी मोटी ही रखी थी।
फ्रेंड्स, हमको क्लाइंट की नीड के हिसाब से ही काम करना पड़ता है। किसी को पतली चाहिए होती हैं तो किसी को मोटी आईब्रो चाहिए होती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमको बहुत ही क्लियरिटी के हिसाब से काम करना होता है और फिनिशिंग से काम करना होता है। तो देखिए इस तरह से मैंने इनकी आईब्रो की कुछ बाल छोटे-छोटे आईब्रो पर रह गए थे तो मैंने वो निकाल रही हूँ, और क्योंकि छोटे-छोटे बाल रह जाते हैं तो वो वहीं से फिर जल्दी आईब्रो बढ़ने लगती हैं। तो हमको हमेशा ऐसा काम करना है कि हमारे क्लाइंट की शिकायत ना आए। तो देखिए इस तरह से अब मैं दूसरी आईब्रो उनकी बना रही हूँ। इनकी एक आईब्रो बन चुकी है, देखिए कितनी अच्छी शेप इनकी आईब्रो की आ चुकी है। अब मैं, मैंने ऊपर से फिनिशिंग दे दी है और अब मैं नीचे से आईब्रो बना रही हूँ, क्योंकि अब फ्रेंड देखिए ये लेफ़्ट हैंड की आईब्रो है और ये हमको, मैंने आपको अपनी वीडियो में बता रखा है, आप वहाँ जाके देखिएगा, मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। हमको लेफ़्ट हैंड की आईब्रो पीछे से बनानी होती है और राइट हैंड की आईब्रो हमको आगे से बनानी होती है। उसका कारण ये होता है कि फ्रेंड्स हमको बालों का डायरेक्शन के हिसाब से बालों को धागे में फंसाना होता है और अपोजिट डायरेक्शन में हमको धागे को खींचना होता है। इसलिए लेफ़्ट हैंड की आईब्रो हम हमेशा पीछे से बनाएंगे और राइट हैंड की आईब्रो हमेशा हम आगे से बनाते हैं। तो देखिए मैं पीछे से इनकी लेफ़्ट हैंड की आईब्रो बना रही हूँ, जैसे मैंने उस आईब्रो की शेप ली है इसी तरह से इसकी भी शेप ले रही हूँ। फ्रेंड्स हमको हमेशा दोनों आईब्रो इक्वल रखनी है, ऊंची नीची नहीं होनी चाहिए, अच्छी शेप आनी चाहिए जैसी क्लाइंट की नीड है। तो देखिए इस तरह से मैंने इनकी ये वाली आईब्रो बनाई थी और इनका आईब्रो का लुक बहुत ही अच्छा आया था, क्योंकि इनकी आईब्रो हैवी भी थी और हमको अच्छे से जगह मिल रही थी आईब्रो बनाने की। तो देखिए ये वाली आईब्रो भी लगभग लगभग बन चुकी है और क्योंकि मैं इनको ज़्यादा पतली नहीं करूँगी क्योंकि इनकी नीड ही नहीं थी पतली आईब्रो की, इनकी चौड़ी आईब्रो की ही नीड थी। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमको आईब्रो बहुत ही आराम से बनानी होती है। हमको आईब्रो बनाते समय बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है, जल्दबाजी करेंगे तो फिर दिक्कत होगी। देखिए कितनी प्यारी शेप इनकी आईब्रो की आई है। अब थोड़े से ऊंचे ऊंचे थोड़े थोड़े छोटे छोटे बाल मुझे कुछ दिख रहे थे तो वो मैंने क्लियर करे। अब मैं इनका ऊपर से जो माथे पे कुछ बाल रह गए हैं वो भी अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। फ्रेंड्स हमको अच्छे से क्लीन करना है ताकि कस्टमर आपसे ना कहे कि मैम हमारे यहाँ बाल रह गए थे या फिर यहाँ बाल रह गए थे, इसलिए हमको बहुत ही अच्छी तरीके से अपनी सर्विस देनी है। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से मैं जितने भी छोटे-छोटे बाल हैं वो सारे क्लीन कर रही हूँ और आईब्रो की देखिए इनकी कितनी प्यारी शेप आई है। तो फ्रेंड्स हमको धीरे-धीरे धागे में बालों को फंसाना होता है, फिर अच्छे अपोजिट डायरेक्शन में हमको थ्रेड को खींचना है और बालों को कट करना होता है। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से मैंने, फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करिएगा।